सब्सक्राइब कीजिए एसेट योगी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार मेरा नम मुकुल है और एसेट योगी में आपका स्वागत है जहां हम फाइनस की नॉलिज को लॉक नहीं अनलॉक करते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपसे एक स्मार्ट ट्रिक के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ जिसे हम रूल ओफ 72 कहते हैं या फिर हिंदी में हम इसे भत्तर का नियम भी बोलते हैं मैं इस ट्रिक को अल्मोस्ट अपनी डेली लाइफ में यूज करता हूँ जहां पे मेरे को कुछ कैलकुलेट करना हो मान लिजे कोई चीज अगर कमपाउंड टरीके से बढ़ रही है और मुझे पता लगाना है कि वो कितने समय में डबल हो जाएगी तो rule of 72 से हम चुट्कियों में कैलकुलेट कर सकते हैं अब अगर मैं इसकी अपको एक application का example दूँ मान लिजे अगर आप कहीं पे FD केंदर invest करते हैं जहां पे आपका पैसा 8% पर एनम के हिसाब से compounded तरीके से grow करता है तो कितने time में आपका पैसा double हो जाएगा या फिर अगर आप ये पता लगाना चाहते हैं कि अगर महंगाई 6% के इसाब से बढ़ती है तो कितने समय में आपके जो prices हैं जितने भी commodities हैं जो भी आप daily मर्रा में समान खरीते हैं उनके prices कितने समय में double हो जाएगे तो आप ये quick calculation rule of 72 से कर सकते हैं अगर हम reverse तरीके से भी देखें अगर आपके पास मान लीजे आप ये चाहते हैं कि आपको 6 साल में let's say पैसा डबल करना है तो आपको कितने percent से अपना पैसा ग्रो करना होगा वो भी ये बहुत quickly calculate कर सकता है rule of 72 अगर आप actually calculation में जाएंगे एकसेल से करेंगे या calculator से करेंगे या manually करेंगे तो एक तो आपको समय जादा लगेगा और आपको resources भी चाहिए होगे at least आपको laptop चाहिए होगा excel operate करने के लिए या आपको calculator चाहिए होगा लेकिन ये rule of 72 आपकी daily life में काफी काम में आने वाला है तो आप इस वीडियो को last तक जरूर देखेगा चलते हैं सीधा blackboard के तरफ तो rule of 72 समझने के लिए हम investments को compare करके देख लेते हैं मान लिजे mutual funds के अंदर आपको जो percent return मिलता है compounded return होते हैं ये generally आपको 15% per annum के compounded returns मिल जाते हैं अगर आप FD में compare करें तो let's say आपको 8% per annum के returns मिल जाते हैं और अगर आप savings bank account के अंदर अपना पैसा रखते हैं तो मान लेते हैं कि आपको 4% per annum के returns मिल जाते हैं ये मैंने ऐसे ही approximation लिया है ये कोई hard and fast नहीं है कि इतने ही returns आपको मिलते हैं प्लस माइनस definitely हो सकते हैं लेकिन हम ये पता लगाना चाहते हैं compare करना चाहते हैं कि इन तीनो cases में माल लीजिए पैसा कितने time में double हो जाता है तो मैं आपको ये quickly calculate करके बता देता हूँ mutual fund के case में ये लगभग 5 साल में double हो जाएगा approximately 5 साल है मैं फिर भी आपको अगर exact figure बता हूँ तो ये 4.8 years में double हो जाता है FD के case में ये 9 साल में double हो जाएगा और savings के case में savings account के case में ये 18 साल में double होगा तो अब देखिए आप compare करके यहाँ पे थोड़ा सा आपको आइडिया जादा बेटर लग पाता है जब आप double money का time calculate करते है तो यहाँ पे आपको लगभग 4 साल extra लग रहे है अगर आप पैसा अपना FD में रखते है तो आपको 4 साल extra लग रहे है पैसा double करने में और अगर आप savings account में रखते है और FD के मुकाबले आप देखेंगे तो आपको सीधा सीधा 9 साल का difference आ रहा है और mutual funds और savings account की अगर हम बात करें तो सीधा सीधा आपका 13 साल का difference आ रहा है अगर आप mutual fund में पैसा अपना grow कर सकते हैं तो आप देखें 18 साल के अंदर तो 3-4 बार double कर लेंगे तो इस तरीके से आप अपनी investments compare कर सकते हैं बट सवाल यह उठता है कि मैंने यह calculation इतनी fast कैसे करी अब देखें calculation करने के काफी तरीके हैं पहले हम समझ लेते हैं हमारे पास normally क्या तरीके होते हैं manually या तो हम calculate कर सकते हैं manually कैसे calculate करेंगे आज की rate में आपके पास एक लाग रुपे है let's say मैं यह 15% का एक्जामपल ले लेता हूँ तो let's say यह हमारी हो गई zero date एक साल बाद आपको कितना पैसा हो जाएगा यह 1 into 1.15 हो जाएगा 1.15 तो यह हो गया 1.15 lakhs second year में यह कितना हो जाएगा यहाँ पे आप फिर से 15% आप add कर देंगे तो यह आप 1.15 को दुबारा 1.15 से multiply कर देंगे तो यह value आपके आजाएगी 1.3225 और इस तरीके से आप करते चले जाएगे third year में आप 1.3225 को फिर से 1.15 से multiply करेंगे यह आपके value आजाएगी करीब करीब 1.52 फिर आपकी यह जो 1.52 आई fourth year के अंदर आप 1.52 को फिर से 1.15 से multiply करेंगे यह करीब 1.75 आएगी और पाँचमे यह में जब आप 1.75 को 1.15 से दुबारा multiply करेंगे तो यह करीब करीब 2.01 value आएगी तो यह देखिए आपके पाँचमे साल में लगबग almost 5 साल हो जा रहे हैं 4.8, 4.9 years के आसपास आपका पैसा double हो रहा है और यह चीज मैंने एकदम से quickly calculate कर ली थी अभी हम आएंगे rule of 72 से आप इसे quickly कैसे calculate कर सकते हैं बट एक बार मैं आपको समझाना चाहरा हूँ कि इसकी importance क्या है देखे compound interest formula से हम calculate कर सकते है same ही चीज को कि आपके जो final amount होता है वो principal into 1 plus r r हो गया आपका rate of return और n हो गया आपका period तो इससे अगर आप calculate करेंगे तो आपको double करना है यह आप 2 कर देंगे और principal आप 1 कर देंगे into आप 1 plus rate of return आप यहाँ पर 0.15 कर देंगे 15% की अगर हम बात कर रहे हैं तो और raise to the power n अब आपको यह जो n solve करना है न यह आपको log वगेरा से solve करना पड़ेगा तो यह इस formula से भी आपके लिए solve करना इतना असान नहीं है तीसरा हो गया आपके पास excel अब excel में हो तो जाती है को एक calculation लेकिन उसके अंदर भी आपको एक तो exact formula पता होना चाहिए और दूसरा आपके पास जहाथो laptop होना चाहिए या फिर excel आपको अपने mobile में operate करना पड़ेगा चलिए यह तो हो गई बात कि आपके पास क्या-क्या traditional methods थे तो हमने यह 1, 2, 3 traditional methods की बात कर ली जिसमें काफी time लग जाता है या फिर आपके पास resources होने चाहिए अब तीसरे हम rule of 72 की बात करते हैं जिसमें मैंने आपको कहा कि 2 second में calculation होती है rule of 72 क्या कहता है अगर आपको time निकालना है कि कितने time में आपको पैसा double हो जाएगा तो सीधा-सीधा आप 72 से rate of return को divide कर दीजिए तो अब यहाँ पर अगर हम अपने example में देखें आप क्या करेंगे सीधा 72 को 15 यह हमारा rate of return हो गया 15 से आपने divide गया यह 4.8 years आगया आपने अगर 8% का calculate करना है 72 को आप 8 से divide कर दीजिए 72 आगया 9 years आगया आपने 4% का निकालना है आप 72 को 4 से divide कर दीजिए 18 साल आगया कितना simple है यह इस तरीके से निकालना 2 second में calculation होती है in fact आप अपने friends के सामने boast भी कर सकते हैं अगर मैं कहना चाहूं तो अब चलिए इसकी मैं आपको दूसरी applications भी बताता हूं for example अगर आप यह पता लगाना चाहते हैं कि मान लीजे आज की date में महंगाई जो है inflation जिसे हम कहते हैं वो 6% per annum का है और आप यह पता लगाना चाहते हैं कि कितने time में कीमते double हो जाएंगी तो simple आप n is equal to 72 by r करेंगे तो 72 divided by 6 सीधा सीधा बारा साल के अंदर आपके prices double हो जाएंगे अगर 6% की महंगाई है तो हर साल अगर 6% बढ़ता रहता है तो फिर अगर हम यह पता लगाना चाहते हैं कि हमारी salary कितने time में double हो जाएगी मान लेते हैं कि आपको हर साल 10% का annual increment मिलता है तो आप क्या करेंगे n is equal to 72 by r सीधा 72 by 10 कर देंगे सवा 7 साल के अंदर आपकी salary double हो जाएगी लगबग अभी आपकी salary मान लीजे आप सोचते हैं कि मेरे को बहुत जल्दी double करनी है तो मुझे double करने के लिए कितने time में कितना fast करना पड़ेगा तो अगर मान लीजे आप सोचते हैं कि अगर मैं मान लीजे 15% से grow करता हूँ कुछ पैसा double करना है तो आपको कितने returns चाहिए कि आपका पैसा double हो जाए तो इसको आप reverse कर दीजे n is equal to 72 by r की जगे आप r is equal to 72 by n कर दीजे तो यहाँ पे आपका r कितना आ जाएगा 72 divided by 6 यहाँ पे आप 12% per annum के हिसाब से अपना पैसा grow करते हैं तो 6 साल के अंदर double हो हूँ तो अगर आप यह पता लगाना चाहते हैं कि आपका कोई भी social media का channel है for example अगर आप instagram पे अपने followers बढ़ाना चाहते हैं let's आप यह पता लगाना चाहते हैं कि अगर मेरे को एक साल में double करने हैं अपने followers तो मेरे को हर महीने कितना percent followers gain करने होंगे तो r is equal to 72 by यहाँ पे हो जाएगा 72 divided by एक साल में 12 महीने होते हैं हम यहाँ पे 12 महीने मतलब monthly rate of return निकालना चाहते हैं तो 6% per month अगर आप grow करते रहते हैं अपने followers तो आप double पहुंच जाएंगे एक साल के बाद इस तरीके से आप rule of 72 की कि कितनी भी applications निकाल सकते हैं आप कोई भी चीज पता लगा चाहते हैं कि कोई चीज कितने time में double हो जाएगी कितने rate of return पे double हो जाएगी वो निकाल सकते हैं या फिर आप ये निकालना चाहते हैं कि आपको कितना rate of return चाहिए double करने के लिए किसी particular time में तो वो भी निकाल सकते हैं तो I am sure ये quick calculation आपके काफी काम में आएगी मैंने रहती है कि मैं finance के आपसे detailed videos share करूं हर रोज मैं इस तरीके के काफी informative videos लेके आता रहता हूं तो आपने अभी तक अगर इस channel को subscribe नहीं किया है तो नीचे से subscribe करके अपने phone में bell icon को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे आपको मेरे latest video का notification मिल जाए तो मिलते हैं अगले video में तब त सीखते रहिए कमाते रहिए और खुश रहिए